नमस्कार आप देख रहे हैं देश रोजाना मैं हूँ बे नजिर हाश मी बुलिटिन में शुरुवात करेंगे पहले कुछ ताज़ो तर्विन सुर्खियों की फिर बात करेंगे हर्याणा की खास खबरों की WFI के पुर्व अधियक्ष ब्रिज भूशन सिंग को दिल्ली हाई कोड से फिलाल नहीं मिली कोई राहत योन शोशड केस में FIR चार्शीट और निचली कोड का आदेश रत कराने की की थी मांग कंगनर अनोद ने भाशबा अधियक्ष जेपी नड़ा से की मुलाकात किसान अंदोलन पर बयान के बाद नड़ा से मिली पहली बार पार्टी ने हिदायत दी थी आगे ऐसे ना दे भढ़काओ बयान हैदराबाद में SBI बैंक के एक ब्राउंच मैनेजर और उनके सहयोग्यों को 175 करोड रुपे की दोकादडी के मामले में किया गया गिरफ्तार फर्जी एकाउंट खुलवाने के साथ बैंक अधिकारियों से लेता था कमिशन असम विधान सभा ने मुस्लिम भिवात अलाग अधिनियम को खत्म कराने के लिए विदेख किया पारिय यूपी के भैराईच में बेडियों का आतंक जारी पकड़ा गया चोथा भेडिया पैतिस गाव में बना हुआ है डर का महौल गुजरात में बाड के कहर 29 लोगों की हुई मोद भारी बारिश का अलट जारी पियम मोदी ने सियम भुपेंद्र पटेल से की बातचित जाने हालाद यूपी की मेंटपुरी में दो मंजिला इमारत गिरने से हासे में एक ही परिवार की तीन महिलाओ की हुई मोद अब यूपी सी को मिली उमिद्वारों का आधार और ठेटी केशन की अनुमती पूजा खटकर विवात के बाद लिया गया फैसला द्रसलाब यूपी सी परिक्षा देने वाले सबी उमिद्वारों का आधार वेरिपेकेशन खुद कर सकेगा तो ये थी दिनबर की कुस्ताजा सुर्खिया आप बात करते हैं हर्याणा की खास खबरों की सिर्शा से कॉंग्रे सांसत कुमारी शैल्जा शांसत बनने से पहले ही विदानसवा चौनाव लड़ने की इच्छ जताती रही है दरसल विदानसवा चौनाव से पहले उन्होंने अपनी पद यात्रा शुरू की थी आपको ये भी बता दे उनकी यात्रा का दूसरा च्छरण 30 अगस्त को हिसार के वरवाला से शुरू होगा शेलजा ने कहा कि मैं विदानसवा चौनाव लड़ना चाहती हूँ और इस बारे में पार्टे हाईकमान से अनुमती लूँगी साथ ही उन्होंने कहा मैं पहले से ही कह चुकी हूँ कि मैं विदानसवा चौनाव लड़ने में चुक हूँ मैंने ये लोगसबाचोनाव से पहले ही कह दिया था और हाई कमान के आदेश पर ही मैंने लोगसबाचोनाव लड़ा था और अब भी हाई कमान के अनुमती हुई तो विदानसबाचोनाव जरूर लड़ूंगी बताते चले कि उन्होंने कहा कि वे है कॉंग्रेस की अनुशाशित सिपाई है कॉंग्रेस हाई कमान का जो भी फैसला होगा वे मानने होगा कॉंग्रेस की पदियात्राव को परदेश भर में भारी समर्थन मिल रहा है हर्याडा में कॉंग्रेस की सरकार बनानी है तो कॉंग्र मजबूत होकर जनता के हक के लिए लड़ाई लड़ेगी हर्याडा विधान सभाचुनाव को लेकर आभी तक सभी नेता टिकट के लिए भाग दोड कर रहे हैं दरसल बता दे सबसे पहले भाजपा की सूची आने वाली है वही एक सितंबर से पहले भाजपा आपने उमीदवारों की सूची जारी कर सकती है साथ में ये भी बता दें कि एक सितंबर को जिंद में भाजपा बड़ी रैली करने जा रही है जो जिंद के एक लवे स्टेडियम में होगी इस रैली में केंदरी ग्रह मंतरी अमिशा के आने की भी संभावना है इसके अलावा मुखे मंतरी नायाप सिंग सैनी के साथ सत केंदरी चिक्षा मंति धर्मेंदर परधान मनोहर लाल समेथ 6 से ज्यादा केंदरी मंतरी आएंगे भाशपा बागर की धर्ती से जाटलेंड के साथ पूरे परधेश को साधने का परयास करेगी रैली क्या हो जब पूर्व सांसत संजे भाटिया होंगे महीं इस रैली में हर छेतर हर वर्ग को साधने के लिए भाशपा के दिगज मैदान में उतरेंगे मुक्य मंतरी नायब सायनी परदेश में जन आर्शिवाद रैली कर रहे हैं जिंद में अभी तक ये रैली नहीं हुई है मताते चलें कि अब चुनावी समय में इस रैली को और बड़े सतर पर किया जा रहा है रैली में छे से अधिक केंद्री मतरीयों के साथ साथ परदेश का पूरा नेत्रिप हुंकार भरेगा हर्याणा विधान सवाज चुनाव में बीजेपी के साथ मिलकर राश्ट्रिय लोग दल आर एलडी चुनाव लड़ सकता है दरसल कयास लगाए जा रहे हैं कि हर्याणा में बीजेपी के साथ आर एलडी गटबंदन कर सकता है वहीं बीजेपी बड़े दलो के साथ गटबंदन नहीं करेगी बलकि छोटे दलो के साथ गटबंदन में चुनाव लड़ेगी बताजे चलेगी हर्याणा लोखित पार्टी हर्याणा जन चेतना पार्टी को भी भास्पा सीट देगी और साथ ही गोपाल कांडा और विनोच शर्मा की पार्टियों के साथ भी गठवंदन रहेगा दरसल आपको ये भी बता देगी गोपाल कांडा पांस सीटों पर दावा कर रहे हैं तो वही बिनोत चर्मा की नजर अंबाला शहर और काल का विधान सभापर है R.I.D. दो से चार सीटों पर चुनाव लड़ सकती है हर्याणा वीजेपी कौर गुरूप की बैठक चल रही है जहां भाश्पया राश्री अधियक जेपी नड़ा बैठक में मौझूद रहे वही मुख्य मंतरी नायाव सैनी केंद्री मंतरी मौनोहर लाल चुनाव सहय प्रभारी विपलब देव के अलावा पुर्व ग्रह मंतरी अनिल बीज भी शामिल हुए है वही केंद्री राज्ये मंतरी राव इंदर जीज सिंग रिश्नपाल गुजर भी वहाँ पोचे है वरवाला की ध्रमशाला में उकलाना हलके के जेजेपी कारेकरताओं के साथ बैठक की द्रसल दुश्यन ने कहा कि पार्टी संगठन को जो भी छोड़ कर गया उनका हश्र जो हुआ है वो किसी से छिपा नहीं है और जो आप पार्टी संगठन छोड़के गए उनका भी वही हश्र होगा आपको बतादे नोहाय ने कहा कि निष्ठा संगठन में होती है वैक्ती विशेश में नहीं साथ ये भी कहा कि संगठनी किसी को कारेकरता से नेता बनाता है संगठन के कारेकरताओं की मैनत से ही नेता, MLA और सांसप बनते हैं बताते चले कि नोहा ने कहा कि पिछली बार भी यहां से कारेकरताओं ने जेजेपी का विधायक चुना था और इस बार भी कारेकरता ही अपनी महनत के दम पर उकलाना से चावी के निशान पर चुनाव लड़ने वाले व्यक्तियों को अपना विधायक बना कर विधान सवा मे बेजेंगे साती नोने कारेकरता उसे हवान किया कि चुनाब होने में अभी 32 दिन का समय शेश है और अभी कारेकरता हलके के हर घर तक जाका परतेक मतदाता से संपक करें दुशिन चटाले ने कहा कि जो लोग पार्टी संगठन को धोका दे कर गए हैं उनके लिए पार्टी मे वविशे में भी कोई जगा नहीं होगी और ऐसे लोगों को पार्टी कारेकरता भी हमेशा याद है बीजेपी की मंडी से सांसद और मशूर अभी नेत्री कंगना रनोत किसान अंदोलन पर दिये गए विवादित वयान पर अब शिरो मडी अकाली दल के अध्येक्ष सिम्रंजी सिंग मान ने एक बेहद विवाद वाला वयान दे दिया है द्रसल सिम्रंजी सिंग मान के वयान के बाद रादनीती में हलचल मच गई है बताने सिम्रंजीत सिंग मान ने कंगना रनोत को लेकर कहा कि कंगना रनोत को बलतकार का बहुत अनुभव है द्रसल किसान अंदोलन के संदर्व में कंगना रनोत की टिपड़ी परपरतिकिरिया देते हुए समर्जित सिंग मान ने कहा कि मैं ये नहीं कहना चाता लेकिन कंगना रनोत को रेप का बहुत अनुभव है और आप उनसे पूछ सकते हैं कि रेप कैसे होता है ताकि लोगों को समझाया जा सके कि रेप कैसे होता है हर्यारा की खास खबरें कल फिर होगी मुलाकत ऐसी खासखबरों के साथ तब तक लिए बने रहे हमारे साथ और देख रहे हैं देश रोजाना नमशकार हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नॉटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन ज़रूर करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक या इंस्टेग्राम पर देख रहे हैं पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें